नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। तो आज हम बात करने जा रहे हैं मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के बारे में। जैसे कि आपको पहले से ही पता होगा, मैंने इसके रिगार्डिंग पहले वीडियो बनाई थी कि ये झारखंड के 21 से 50 वर्ष तक की महिलाओं को प्रति माह एक हज़ार रुपये देने की योजना है। तो इसके लिए बहुत सारे नए अपडेट रोज़ कुछ ना कुछ बदलाव आते रहते हैं। पहले इसे ऑनलाइन करना पड़ता था, जिसमें कि लोगों की लाइव फ़ोटो लेनी पड़ती थी, फिंगरप्रिंट लेना पड़ता था, बट साइट डाउन होने की वजह से किसी का भी आवेदन नहीं हो पा रहा था। लोगों को कई तरह की कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा था। किसी के पास ration card नहीं था तो वो भी अप्लाई नहीं कर पा रहे थे। किसी किन्हीं का वोटर लिस्ट में नाम नहीं था तो वो अप्लाई नहीं कर पा रहे थे। तो इस तरह की बहुत सारी समस्याएँ आ रही थी, तो दिन पर दिन इस पर बदलाव होते गया। तो अभी मैं आपको लेटेस्ट अपडेट बताता हूँ कि इसके रिगार्डिंग लेटेस्ट अपडेट क्या है। तो देखिए, यहाँ पर सीएम हेमंत सोरेन ने ट्वीट करके बताया है कि jharkhand Mukhyamantri Maiyya Samman Yojna को और सहज बनाने हेतु क्या-क्या किया गया है। तो इसमें लिखा गया है कि अब आवेदन ऑफलाइन भी जमा होगा, मतलब आप ऑनलाइन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जाइए और अपना आप फॉर्म जमा कर दीजिए आपके नज़दीकी कैंप में जाके। उसके बाद इसमें क्या-क्या लगाना होगा, passport size photo, Aadhaar card की कॉपी, बैंक पासबुक की कॉपी, ration card की कॉपी। तो देखिए, यहाँ पर अभी वोटर आईडी कार्ड को भी हटा दिया गया है। पैन कार्ड तो पहले से ही आवश्यक दस्तावेज नहीं था, अब voter card भी आवश्यक दस्तावेज नहीं है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो ये नीचे ये भी लिखा हुआ है कि ration card की समस्या को कैसे दूर किया गया है। तो मान लीजिए कि कोई महिला है, उसका नाम वोट ration card में नहीं है, तो झारखंड राज्य में किसी भी जगह का उसके पास ration card होना चाहिए। और अगर उसका नाम नहीं भी है तो पति या फिर पिता का भी नाम हो किसी भी जगह पर झारखंड में, तो वो अप्लाई कर सकते हैं। तो, तो जैसे कि मान लीजिए किसी की अभी अभी शादी हुई है, तो वो जाहिर सी बात है कि अभी ration card में नाम तो अभी भी तुरंत नहीं जुड़वा पाएंगे, तो उनके पिताजी का नाम ज़रूर होगा जहाँ पर वो पहले रहती थी, तो उस ration card के बेसिस पे हो जाएगा। या फिर वहाँ पर भी नाम नहीं था बट उसकी शादी हो गई और यहाँ पर भी अभी नाम नहीं है, लेकिन पति का नाम है, तो भी वो अभी इस योजना में आवेदन कर सकती है। तो इसके लिए आपको ऑफलाइन जाके अभी अपनी नज़दीकी कैंप में जाके जमा देना होगा। तो कैंप की तारीख जैसे आपको पता है दोस्तों कि पंद्रह अगस्त तक कर दी गई है। तो देखा जाएगा कि आगे इस पे क्या-क्या नए अपडेट आते हैं। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, इसके द्वारा आए गए सारे अपडेट को हम वन बाय वन देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलिए, thank you.